गाइस आज का ये वीडियो बहुत धमाकेदार होने वाला है क्योंकि quicksort को मैं इतना आसान बना दूंगा आप लोगों के लिए कि आप लोग भी बोलोगे यार कि मज़ा आ गया। पता नहीं मैं ये बात आप लोगों को किस भाषा में बताऊं कि ये वीडियो कितना धमाकेदार होने वाला है। तो यहाँ पर कहानी के साथ शुरुआत करते हैं। ये एक स्कूल है, ठीक है, एक स्कूल है और वहाँ पर लगती है असेंबली, ठीक है। असेंबली पता है ना आप लोगों को, सबके स्कूलों में लगती थी, प्रेयर होती है सुबह सुबह, वो वाली असेंबली। अब वो असेंबली लगने के लिए बच्चे जो है आ जाते हैं ग्राउंड पर, और ये जो बच्चे हैं ना, ये बच्चे इतने नालायक हैं कि आप लोगों को मैं बता नहीं सकता, ये बच्चे बहुत नालायक हैं, ठीक है। और ये लगते ही नहीं कभी यार अपनी जगह पे। इनको बोला जाता है कि भाई जगह पे लग जाओ, अ, सबसे आगे सबसे छोटा स्टूडेंट, उसके बाद उससे लंबा, फिर उससे लंबा, फिर उससे लंबा, यानी कि हाइट के हिसाब से सॉर्ट होकर लग जाओ। लेकिन ये लोग मानते ही नहीं यार, क्या करें। इसीलिए इनकी जो क्लास टीचर हैं, जिनका नाम मिस quicksort है, वो इस काम को अंजाम देने के लिए हर सुबह को आती हैं। और इनको, इनके साथ ना बच्चे पता नहीं क्यों मजाक करते हैं, कभी इनकी बात नहीं मानते हैं, मुझे नहीं पता ऐसा क्यों करते हैं वो लोग। इसलिए इनको सहायता लेनी पड़ती है पीटी टीचर्स की। ये पीटी के टीचर्स हैं, ये क्लास टीचर हैं, ठीक है। तो ये है क्लास टीचर, यहाँ पे मैं सीटी लिख देता हूँ, यहाँ पे मैं पीटी लिख देता हूँ। ये है हमारे पीटी वाले टीचर। और अगर तुम लोगों स्कूल गए हो कभी गलती से ज़िंदगी में, तो तुम्हें पता होगा कि बात जो पीटी के टीचर होते हैं उनके पास होता है डंडा एक एक हाथ में, और वो डंडा जो है मतलब इस्तेमाल भी करते हैं, ऐसी बात नहीं है नाम का डंडा होता है, काम का डंडा होता है भाई, हाथी के दांत नहीं होते हैं ये कि चबाने के और लगाने के, और ये डंडा होता है ना, ये दे देते हैं डंडा भाई कभी कभी, ठीक है। तो इसीलिए ये डंडा सब अपने अपने हाथ में रखते हैं और इन बच्चों को जगह पे लगाने का काम करते हैं। तो जो मिस quicksort है वो मल्टीपल पीटी टीचर्स की सहायता लेती हैं काम करने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा कि बच्चे तो कहीं भी आगे लग जाएंगे, बच्चे तो मतलब मानते ही नहीं बात, ठीक है, कहीं भी आगे लग जाते हैं। यहाँ पर जो इनका मैदान है ना, उसमें 0 1 2 3 4 करके लगा हुआ है ऑलरेडी कि पोजीशन 0, पोजीशन 1, पोजीशन 2, हर बच्चे के लिए एक डब्बा बना हुआ है और वहाँ पे बच्चे को खड़ा होना इतना आसान काम करना है बच्चों को अपनी हाइट के हिसाब से, ठीक है। लेकिन बच्चे आगे कहीं भी खड़े हो जाते हैं। तो मिस quicksort क्या कहती हैं, मिस quicksort इनमें से किसी एक पीटी टीचर को पकड़ती हैं, बहुत सारी पीटी टीचर्स की ये सहायता लेती हैं, इनमें से एक पीटी टीचर को पकड़ती हैं, उनसे कहती हैं, कहती हैं यार भाई देखो ऐसा है, मैं तुमको एक काम दे रही हूँ, बहुत सिंपल सा काम है, इन बच्चों को सॉर्ट तुम मत करो, तुम बस एक छोटा सा काम कर दो। और वो छोटा सा काम ये है, ध्यान से सुनना मेरी बात को, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वो छोटा सा काम ये है कि जो सबसे पहला यहाँ पर स्टूडेंट है, ठीक है, जो सबसे पहला स्टूडेंट है उसको तुमको कुछ इस हिसाब से करना है सेट कि उससे लंबे जो है राइट साइड पे आए और उससे छोटे लेफ्ट साइड पे आए, बस इतना करना है। मुझे इस एरे को सॉर्ट नहीं करना है स्टूडेंट्स के, मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है ऐसा, मुझे बस इतना चाहिए कि जो ये पहला वाला स्टूडेंट है इससे लंबे इसके राइट साइड में, इससे छोटे इसके लेफ्ट साइड में, बस इतना सा काम करके दे दो जल्दी से जल्दी, ठीक है। और उसके बाद मुझे बता दो कि इसको कौन से डब्बे में खड़ा किया, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या इनपुट है क्या आउटपुट है। तो ये जो पीटी टीचर है ये इनपुट देती हैं इनको, इनमें से एक, सॉरी ये जो क्लास टीचर है ये पीटी टीचर को एक इनपुट देती हैं, और वो इनपुट क्या देती हैं, इनपुट होता है, ये कहती हैं ज़ीरो टू फोर ट्रैक में जो खड़े हुए हैं, जो ज़ीरो टू फोर ट्रैक में खड़े हुए हैं, यानी कि ज़ीरो से लेकर चार तक ये जो बॉक्सेस हैं इनमें जो बच्चे खड़े हुए हैं, इनमें से ज़ीरो को रेफरेंस लो, ठीक है, ज़ीरो को एज अ रेफरेंस लो, यानी कि इस स्टूडेंट को रेफरेंस लो, और कुछ इस हिसाब से इसको खड़ा करो कि इससे छोटे जो हों वो लेफ्ट साइड पे हों, इससे बड़े जो हों वो राइट साइड पे हों, और मुझे बता दो कि तुमने इसको कहाँ खड़ा किया। और फाइनली इसको क्या करना है, इसको बताना है कि कहाँ पर खड़ा किया इसने स्टूडेंट को। तो वो हो सकता है मान लो आपका position number two, position number three, कुछ भी पोजीशन नंबर हो सकता है, ठीक है। तो वो जो पोजीशन नंबर होगा वो हम अभी यहाँ पर लिखेंगे जो भी वो पोजीशन आएगी, ठीक है। अब काम किसके सर पर आ गया, काम इस पीटी टीचर के सर पर आ गया। अब इस पीटी टीचर को इन बच्चों को सटाना है, ठीक है, और पूरा सबको सही जगह पे खड़ा नहीं करना है, बस इसको, ये जो लवीना है, इसका नाम लवीना रख देते हैं, ये जो लवीना है इसको कुछ ऐसी जगह पे खड़ा करना है कि जो इससे लंबे स्टूडेंट्स हैं वो राइट साइड पर, इससे छोटे स्टूडेंट्स लेफ्ट साइड पर, ठीक है। तो ये एक निंजा टेक्निक का प्रयोग करता है। ये कहता है यार देखो मैं एक निंजा टेक्निक का प्रयोग करता हूँ, मैं काम करता हूँ कि लवीना को तो एज अ रेफरेंस मान लेता हूँ, तो इसको मैं सर्कल कर देता हूँ अभी यहाँ पर, ठीक है। लवीना को ये एज अ रेफरेंस मान रहा है, ठीक है। लवीना को एज अ रेफरेंस मानने के बाद ये क्या करेगा, ये कहेगा मैं लवीना को एज अ रेफरेंस मान के यहाँ से देखना स्टार्ट करूँगा, ठीक है। यहाँ से देखना स्टार्ट करूँगा, क्या देखना स्टार्ट करूँगा यहाँ से कि कौन छोटा कौन लंबा, और यहाँ से एक चलाऊंगा, एक तो यहाँ से देखना स्टार्ट करूंगा इस डायरेक्शन में, किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में, और एक इस डायरेक्शन में, ठीक है। तो इसको मान लेते हैं हम आई, ठीक है, और इसको मान लेते हैं हम जे, ठीक है, इसको मान लेते हैं हम जे, ठीक है। जे की वैल्यू अभी क्या है, चार, क्योंकि ये चौथा बॉक्स है हमारा। मेरी बात बस सुनते जाओ आप लोग, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। आई की वैल्यू वन है, ठीक है। तो ये पीटी टीचर क्या करता है, ये कहता है कि भाई क्या ये लवीना से लंबी है? हाँ लंबी है, अगर नहीं होती तो अगले को चेक करता, ठीक है। हाँ ये तो लंबी है। अब यहाँ से ये चेक कर रहा है क्या कोई लवीना से छोटा है यहाँ पर, क्या ये लवीना से छोटा है? नहीं, लवीना से छोटा नहीं है। इसलिए हम लोग क्या करेंगे, इसलिए हम लोग इसको पूरे अरेंजमेंट को आगे बढ़ाएंगे। हम कहेंगे नहीं यार अभी तो हमारा काम हो नहीं पाया, तो हम इसको चेक करेंगे अब, ठीक है। क्या ये लवीना से छोटा है? नहीं यार ये तो लवीना से छोटा नहीं है। और हम डिक्रीमेंट करेंगे जे को, ठीक है। फाइनली हमारा जो जे है उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी डिक्रीमेंट होते होते, मैं अभी जे की वैल्यू ठीक कर देता हूँ, जे की वैल्यू टू हो जाएगी। यहाँ पर जे की वैल्यू थ्री थी, जे की वैल्यू जब टू हो जाएगी तब मुझे एक ऐसी पोजीशन मिल जाएगी जहाँ पर लवीना से छोटा एलिमेंट मुझे मिल जाएगा, और लवीना से बड़ा एलिमेंट तो मुझे मिल ही गया था बहुत जल्दी, नहीं मिलता तो मैं आगे बढ़ाता इसको, ठीक है। ये तो मुझे मिल गया। तो मैं क्या करूँगा, इन दोनों को इंटरचेंज कर दूंगा, कहूँगा कि तुम इधर आ जाओ और इससे कहूँगा तुम इधर आ जाओ, ठीक है। तो इन दोनों को जो है हम लोग स्वैप कर देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसको इसका नाम प्रीति जिंटा रख देते हैं, प्रीति, प्रीति रख देते हैं सिर्फ, ठीक है, प्रीति रख देते हैं इसका नाम सिर्फ, ठीक है, प्रीति पूरा नाम मुझे पता नहीं है इसका, ठीक है। यहाँ पे मैं इसको रख दूंगा और इसको मैं यहाँ पर रख दूंगा, ठीक है। अब आप लोग कहोगे क्या कर रहे हैं हम लोग, आपको पता चलेगा हम लोग क्या कर रहे हैं। हमने स्वैप कर दिया, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, क्या मैं आई को आगे बढ़ा सकता हूँ? हाँ, मैं आई को बिल्कुल आगे बढ़ा सकता हूँ। क्या मैं जे को पीछे कर सकता हूँ? हाँ, मैं जे को भी पीछे कर सकता हूँ। तो अब क्या होगा, मैं यहाँ पर जे को जब पीछे करने की कोशिश करूँगा, मैं क्या ढूंढूंगा, जे से मैं क्या ढूंढता हूँ, लवीना से छोटा एलिमेंट ढूंढता हूँ जे से, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यही चीज़ को दोहराऊंगा। अभी मेरा आई यहाँ पर, जे यहाँ पर आ चुका है। अब मैं सेम प्रोसीजर को दोहराऊंगा, यानी कि मैं आई को आगे बढ़ाता रहूँगा जब तक मुझे लवीना से कोई लंबा मिल जाए, ठीक है। तो मैं आई को आगे बढ़ाता हूँ, इसको आगे बढ़ाया, मुझे लवीना से लंबा मिल गया है 175, ठीक है, ये मुझे लवीना से लंबा मिल गया। तो इसको मैं अभी यहाँ पर ले आऊँगा। अभी के लिए मैं ज़रा इसको पीछे करता हूँ और इसको मैं पीछे तब तक करता रहूँगा जब तक मुझे लवीना से छोटा मिल जाए, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मुझे आई भी मेरा सही जगह पर आ गया, जे भी मेरा सही जगह पर आ गया, लेकिन आई और जे की वैल्यू ठीक कर देते हैं क्योंकि जे की वैल्यू अभी वन हो जाएगी। यहाँ पर जे की वैल्यू वन कर देता हूँ और आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, आई की वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी टू, ठीक है। तो आई की वैल्यू को मैं टू कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आई की वैल्यू को टू कर देता हूँ, I is equal to two, यहाँ पर ज़ीरो लिखा था, इसको मैंने गलती से मूव कर दिया। आई की वैल्यू क्या हो जाएगी टू। अब यहाँ पर एक स्पेशल बात हुई, जे जो है वो लेस देन आई बन गया। तो अब क्योंकि जे और आई ने एक दूसरे को क्रॉस कर लिया, हम रुक जाएंगे, ठीक है, हम रुक जाएंगे और हम क्या करेंगे, जो लवीना है उसको जे से इंटरचेंज कर देंगे, ठीक है, लवीना को जे से इंटरचेंज कर देंगे, ठीक है। अब आप देखते जाओ मैं ये काम कैसे करूँगा। तो मैं लवीना जो मेरी यहाँ पर है इसको मैं खड़ा कर दूंगा यहाँ पर, ठीक है, और ये जो शुभम है इसको मैं खड़ा कर दूंगा, शुभम को कहाँ खड़ा करूँगा मैं, यहाँ पर खड़ा कर दूंगा, ठीक है। लवीना को और शुभम को इंटरचेंज करना है, ठीक है। लवीना यहाँ पर आ गई। ऐसा करने से क्या होगा कि जो लवीना से लंबे लोग हैं वो राइट साइड में आ जाएंगे लवीना के, और लवीना से छोटे लोग उससे लेफ्ट साइड में आ जाएंगे। आप चाहो तो देख लो इस चीज़ को, ठीक है। ऐसा करने से हम सिर्फ इतना अचीव कर रहे हैं। और हमने क्या एरे को सॉर्ट किया? नहीं, हमने एरे को सॉर्ट नहीं किया, हमने एक छोटा सा काम किया। जो काम पीटी टीचर को दिया गया था वो अब सर ने अपना काम कर दिया है, ठीक है। सर ने अपना काम बहुत जिम्मेदारी के साथ कर दिया है, ठीक है। और अब सर क्या बताएंगे, लवीना की पोजीशन बताएंगे मैम को, जो कि है वन, ठीक है। तो सर कहेंगे लो जी मैम, पोजीशन नंबर वन पे मैंने लवीना को खड़ा कर दिया है, और बाकी जो बच्चे हैं उनको कुछ इस हिसाब से सेट कर दिया है कि लवीना के राइट साइड में लवीना से लंबे बच्चे, लवीना के लेफ्ट साइड में लवीना से छोटे लोग, जो कि शुभम है, ठीक है। तो इस हिसाब से हमने सॉर्टिंग कर दी है, ठीक है। सॉर्टिंग नहीं करी एरे की, हमने सिर्फ पार्शियली सॉर्ट किया है इसको, और इस प्रोसीजर को कहते हैं पार्टीशन।
हमने पार्टीशन किया है with respect to I is equal to zero, with respect to zero, ठीक है। हमने ज़ीरो के हिसाब से पार्टीशन किया है, ठीक है। और पार्टीशन करने का क्या फ़ायदा हुआ? पार्टीशन करने का फ़ायदा ये हुआ कि जो लवीना थी वो जगह पर आ गई है, लवीना जगह पर आ गई है, ठीक है। तो यहाँ से मैं अगर इस तरह से डॉटेड लाइन बना दूँ तो आप लोग यहाँ पर देखो कि इसके जो राइट साइड है उस पर इससे लंबे लोग हैं और इसके लेफ्ट साइड पर इससे छोटे लोग हैं, ठीक है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या लवीना फाइनली सॉर्टेड एरे में यहीं पर आएगी, तो उसका जवाब है हाँ, लवीना फाइनल जो सॉर्टेड हमारा एरे बन के आएगा उसमें यहीं पर आएगी, ठीक है। क्योंकि अगर आप किसी इंसान को ऐसी जगह पर खड़ा कर देते हो कि उसके राइट साइड में उससे लंबे और उसके लेफ्ट साइड में उससे छोटे लोग हैं, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब कि वो इंसान सॉर्टेड एरे में सही पोजीशन पर खड़ा है। एक बार और बताता हूँ, वो इंसान अपनी सही जगह पर खड़ा है, ठीक है। बाकी लोगों को मूव करने की ज़रूरत है, बट वो इंसान सही जगह पर खड़ा है, ठीक है। अब क्या होगा? अब क्योंकि इन पीटी टीचर ने अपना काम कर दिया, अब ये जो मिस क्विक सॉर्ट है ना, ये बहुत चालाक है, ठीक है, और चालाक है फॉर गुड, ठीक है। ये क्या करती हैं कि ये जो बचा हुआ एरे है, अब हमारा क्या बचा, टू से लेके फोर तक एरे बचा, इसको हमें अलग से सॉर्ट करना है इतने पोर्शन को। और ये जो एरे है विद ओनली वन एलिमेंट, ये तो सॉर्टेड है ही है, ठीक है, तो इसको तो सॉर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो लवीना के राइट साइड वालों को सेम काम ये देंगी एक पीटी टीचर को, एक दूसरे पीटी टीचर को। ये कहेंगी पीछे वाले पीटी टीचर से कि यार ज़रा यहाँ पर आइए सर, ये कहेंगी सर यहाँ पर आइए, सर बोलेंगे हाँ बताइए ma'am, how may I help you. ये कहेंगे सर आप एक काम करिए कि आप ना इनपुट में लीजिए टू टू फोर, यानी कि इतना जो एरे है उससे मतलब रखिए, और आप फर्स्ट एलिमेंट को एज अ रेफरेंस लीजिए, यानी कि ये जो 175 वाला प्रीति जो है, मैंने इसका नाम प्रीति रखा था, तो ये जो प्रीति है उसको एज अ रेफरेंस लेके आप सेम काम इसके साथ करो, ठीक है। और मुझे बताओ कि आपने प्रीति को कहाँ खड़ा किया। फिर ऐसे डिवाइड एंड कॉन्कर करते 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 फाइनली क्या होगा, सारे लोग अपनी जगह पर खड़े हो जाएंगे और मिस क्विक सॉर्ट ने पूरे एरे को सॉर्ट कर लिया होगा, ठीक है। अभी शायद आप लोगों को ये उतना अच्छा क्लियर नहीं हुआ होगा, but I will make it clear for you. मैं आप लोगों के लिए इसको और क्लियर बनाऊंगा और अच्छी तरह से क्लियर करूंगा इस चीज़ को। आपको आइडिया समझ में आ गया ना कि हम किस तरह से काम करते हैं। हम सबसे पहले एक एरे लेते हैं और एक पिवट लेते हैं, ठीक है। पिवट क्या है? ये पिवट है जिसके रिस्पेक्ट में हम partitioning कर रहे हैं, वो पिवट कहलाती है, ठीक है, वो पोजीशन पिवट कहलाती है। पिवट इस केस में i is equal to zero पर है, पिवट की इंडेक्स क्या है, ज़ीरो है, ठीक है। और एक बार हमने पिवट ले लिया पहला एलिमेंट, हम पूरे एरे को सॉर्ट करते हैं उसके हिसाब से, और उसके बाद हम दाएं और बाएं एरे को सॉर्ट करते हैं, फिर इससे दो एरे निकलेंगे, दाएं और बाएं को सॉर्ट करेंगे एंड सो ऑन, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, एक एक्चुअल एरे लेंगे, इस analogy से बाहर आएंगे और quick sort algorithm और partitioning, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। जो पीटी टीचर यहाँ पर काम कर रहा है उसको कहते हैं partitioning, और ये जो मिस क्विक सॉर्ट यानी कि जो क्लास टीचर है वो काम कर रही हैं वो क्या है, वो है QuickSort Algorithm. और मैंने ये analogy इसीलिए बनाई यार क्योंकि जब मैं अगर आप लोगों को डायरेक्टली बताता तो थोड़ा बोरिंग हो जाता और शायद आप लोगों को इतना अच्छा समझ में नहीं आता। तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि यार इस तरह के जो मेरे प्रयास हैं वो आपको समझ में आते हैं, अच्छे लगते हैं या नहीं लगते हैं। डायरेक्टली मैं अगर partitioning और quicksort बताता तो शायद बोरिंग हो जाता। अब मैं अब आपको जब partitioning और quicksort बता रहा हूँ तब आप लोग रिलेट कर पाओगे कि क्या partitioning है, क्या quicksort है, ठीक है। और आ जाओ अब हम लोग चलते हैं, एक एक्चुअल एरे लेंगे और उसको सॉर्ट करेंगे। सो गाइस ये रहा हमारे पास एक एरे जिसकी लेंथ 10 है और इसके अंदर मैंने बहुत सारे एलिमेंट्स ले लिए हैं। इन एलिमेंट्स को हमें सबसे पहले पार्टीशन करना है और पार्टीशन करने के बाद हमें करनी है सॉर्टिंग, ठीक है। तो सबसे पहले मैं पार्टीशन करूंगा और हमारा पिवट होगा ये वाला एलिमेंट, ठीक है। तो मैं जो पिवट है मेरा उसको मैं सर्कल कर देता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए। तो मैं इसको ले रहा हूँ पिवट और मैं कह रहा हूँ मतलब कि मैं पार्टीशन करना चाहता हूं अपने एलिमेंट्स को with respect to this pivot. Partition का मतलब कि इससे बड़े रहेंगे इसके राइट साइड पर और इससे छोटे रहेंगे इसके लेफ्ट साइड पर, ठीक है। तो मैं आई और जे को चलाऊंगा। तो सबसे पहले मेरा आई कहाँ पर होगा, I is equal to one पर होगा। तो मैं यहाँ पर I is equal to one पर रखता हूँ सबसे पहले एरो अपना, ठीक है। और I is equal to one पर यहाँ पर मैं एरो रखूँगा अपना, ठीक है। और जे इज इक्वल टू मैं क्या रखूँगा, जे इज इक्वल टू मैं रखूँगा नाइन, ठीक है। तो मैं j is equal to nine रखूँगा यहाँ पर और आई और जे को मैं मूव करता रहूँगा। तो मैं आई और जे को कुछ इस हिसाब से मूव करता जाऊँगा जब तक कि मुझे मेरा छोटा एलिमेंट और बड़ा एलिमेंट ना मिल जाता, यानी कि मैं इस वाले एरो को मूव करता जाऊंगा जब तक कि मुझे बड़ा एलिमेंट ना मिल जाए पिवट से, और इसको मैं पीछे मूव करता जाऊंगा जब तक कि मुझे छोटा एलिमेंट ना मिल जाए पिवट से। पिवट से बड़ा एलिमेंट तो मुझे मिल ही गया है, ठीक है, ये तो सोने पे सुहागा हो गया। यहीं पर मुझे चार मिल गया जो कि पिवट से बड़ा था, तो मुझे इसको आगे मूव कराने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं क्या करूँगा यहाँ पर, मैं अब इसको पीछे मूव कराऊंगा। क्यों कराऊंगा इसको पीछे मूव? मैं इसको इसलिए पीछे मूव कराऊंगा क्योंकि मुझे क्या चाहिए, क्योंकि मुझे चाहिए पिवट से छोटा एलिमेंट या पिवट के बराबर एलिमेंट। ये भी नहीं मिला और इसको पीछे बढ़ाऊंगा, ये भी मुझे नहीं मिला, पिवट से छोटा या उसके बराबर नहीं हो पाया, अभी भी नहीं हो पाया पिवट से छोटा और उसके बराबर, अभी भी नहीं हो पाया पिवट से छोटा या उसके बराबर, अब हो गया पिवट से छोटा या उसके बराबर। वन जो है वो टू से छोटा है, तो मुझे पिवट से छोटा या उसके बराबर मिल गया एलिमेंट। बाय the way ये मेरा आई है, ये मेरा जे है, इस चीज़ को आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। आई और जे मेरे यहाँ पर है। अब मैं क्या करूँगा, अब आई और जे को मैं इंटरचेंज कर दूंगा। एक बार मुझे पिवट से बड़ा और पिवट से छोटा एलिमेंट मिल गया तो मैं इन दोनों को इंटरचेंज कर दूंगा। तो आ जाओ यार, इनको इंटरचेंज कर देते हैं। मैं वन को रख दूंगा यहाँ पर, फोर को रख दूंगा यहाँ पर, ठीक है। कुछ इस तरह से मैंने इंटरचेंज कर दिया इन दोनों को, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, वापस से सेम काम करूंगा। मैं पिवट से बड़ा एक एलिमेंट ढूंढूंगा और मुझे पिवट से बड़ा एलिमेंट यहीं पर मिल गया तीन, और इसके बाद मैं क्या करूंगा, पिवट से छोटा एलिमेंट ढूंढूंगा और जे को पीछे बढ़ाऊंगा। क्या मुझे पिवट से छोटा एलिमेंट मिला? थ्री पर नहीं मिला, टू पर मिला नहीं मिला, वन पर मिल गया, ठीक है। लेकिन एक चीज़ हो गई, जो जे है is now lesser than I, ठीक है। जब जे हमारा आई से लेसर हो जाता है तब हम क्या करते हैं, पिवट को इंटरचेंज कर देते हैं जे से, ठीक है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ partitioning प्रोसीजर, partitioning, ठीक है। मैं यहाँ पर partitioning लिखता हूँ और ब्लैक कलर से लिखता हूँ यहाँ पर कि partitioning आप लोगों को किस तरह से करनी है। तो partitioning करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, जो आई है उसको क्या लेना है, जो आपका पिवट है प्लस वन, ठीक है। आई को लेना है आप लोगों को, जो पिवट आपने लिया है उससे एक कदम आगे, ठीक है, और उसको बोलते हैं लो, ठीक है। तो I is equal to initially low होगा और उसके बाद जे इज इक्वल टू होगा हाई, ठीक है। और लो और हाई क्या है, ज़ीरो से लेके नौ तक अगर, अगर आपको दिया गया है एलिमेंट, अगर मैं अपने पिछले एग्जाम्पल में जाऊं जो कि मैंने आप लोगों को लिया था, तो टीचर ने ज़ीरो टू फोर सप्लाई किया था, तो इसको हम लो बोलते हैं, इसको हम हाई बोलते हैं। यानी कि एरे का जो भी दिया गया है जिम्मेदारी के तौर पे टीचर को, वो इसने थमाया है ज़ीरो टू फोर, और टीचर अपने हिसाब से पिवट कुछ भी चूज कर सकता है, कोई फ़र्क उससे ज़्यादा पड़ेगा नहीं। बट पिवट हम यहाँ पर लो को ले रहे हैं चीज़ें सिंपल रखते हुए। और quicksort की वन ऑफ द इम्प्लीमेंटेशंस ये भी है कि आप जो पिवट है उसको लो के बराबर ले लो, आप हाई के बराबर भी ले सकते हो बाय द वे, लेकिन यहाँ पर हम लो के बराबर लेंगे और इसको as a rule of thumb follow करेंगे थ्रू आउट द वीडियो, ताकि कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। तो पिवट को हमेशा हम लोग लो के बराबर लेंगे, ठीक है, बढ़िया। तो ये टू हो गया। थर्ड स्टेप क्या है, pivot is equal to low, ठीक है। फोर्थ स्टेप हमारी है कि आपको आई प्लस प्लस करते रहना है until element greater than pivot is found, is found. और उसके बाद हमारी जो फिफ्थ स्टेप है वो क्या है, जे माइनस माइनस करना है until element less than equal to pivot is found, is found, ठीक है। ये हमारी जो है partitioning प्रोसीजर है। I is equal to low है, J is equal to high है और पिवट इज इक्वल टू हमने लो ले लिया है। अब हम क्या करेंगे, आई प्लस प्लस करते रहेंगे जब तक हमारा जो element greater than pivot is found, J minus minus करेंगे जब तक कि हमारा element less than equal to pivot is found, और इन दोनों को रिपीट करते रहेंगे, ठीक है। तो सिक्स हो जाएगा repeat four and five until J is less than I, ठीक है। जब तक जे लेस देन आई ना हो जाए तब तक आपको रिपीट करते रहना है। और फाइनली आपको क्या करना है, इंटरचेंज या फिर swap, swap is the term, swap यहाँ पर मैं यूज करूंगा, swap pivot and E J, यानी कि जो एरे का जेथ एलिमेंट है और पिवट आपको इंटरचेंज करना है, ठीक है, यानी कि आपको रिप्लेस करना है, ठीक है। और यहाँ पर एक चीज़ और थी, आपको आई प्लस प्लस करना है until element greater than pivot is found, J minus minus करना है, और जैसे ही आप लोगों को ये एलिमेंट मिल जाता है। आप लोगों को एक चीज़ और करनी है, इंटरचेंज करना है ए आई एंड ए जे को। तो यहाँ पर मुझे एक और स्टेप ऐड करनी है, interchange A I and A J, ठीक है। तो नंबर सिक्स को मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करूँगा और लिखूंगा interchange A I and A J and repeat four and five until J is less than I, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर देता हूँ यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पर मॉडिफिकेशन कर दिया और मैंने लिख दिया swap A I and A J and repeat four and five until J is less than I. और जैसे ही आपका ये partitioning प्रोसीजर पूरा होगा, जैसे ही आपका ये partitioning प्रोसीजर पूरा होगा, आप लोगों को मालूम चलेगा कि आप लोगों ने एक्चुअली क्या किया। आप लोगों ने जो आपका पिवट लिया था, मैं यहाँ पर ज़रा इसको कर देता हूँ रिप्लेस, इसको यहाँ कर देता हूँ वन को और टू को यहाँ कर देता हूँ। तो जो हमारा टू है उसके राइट साइड में उससे बड़े एलिमेंट्स हैं और उससे लेफ्ट साइड में उससे छोटे एलिमेंट्स हैं, ठीक है। अब मेरा काम जो है वो शॉर्ट हो गया। अब मुझे क्या करना है, अब मैंने इसको तोड़ दिया एरे को, अब मुझे इस एरे को एक तो सॉर्ट करना है और फिर मुझे इस एरे को सॉर्ट करना है, ठीक है। Three nine four four eight seven five और सिक्स, मुझे इस एरे को सॉर्ट करना है, ठीक है। तो मेरे काम जो है वो बहुत आसान हो गए। मैंने अपने इतने बड़े एरे की सॉर्टिंग को इतनी छोटी सॉर्टिंग में तोड़ दिया। वापस से मैं वही करूँगा, मैं कहूँगा कि यार मैं पिवट मानूंगा इसको थ्री को, तो मुझे फाइनली partitioning प्रोसीजर के बाद क्या मिलेगा, मुझे partitioning प्रोसीजर के बाद कुछ ऐसा देखने को मिलेगा कि जो थ्री के राइट साइड वाले हैं, ठीक है, जो थ्री के राइट साइड वाले हैं वो थ्री से बड़े होंगे और थ्री के लेफ्ट साइड वाले थ्री से छोटे होंगे। अब क्योंकि थ्री सबसे छोटा है इसलिए ये ऑलरेडी अपनी पोजीशन पर है, तो मुझे थ्री से बड़ा तो मिल जाएगा, थ्री से छोटा एलिमेंट मुझे नहीं मिलेगा। तो मैं आज से जे को मूव कराता जाऊंगा, कराता जाऊंगा, कराता जाऊंगा, तो यहाँ पर आ जाऊंगा वापस से थ्री पर और मुझे बिल्कुल भी कोई स्वैपिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसका मतलब थ्री अपनी जगह पर है, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, सेम काम करेंगे। थ्री के लेफ्ट में तो कुछ था ही नहीं, तो मुझे अब इसको सॉर्ट करना पड़ेगा। Nine four four eight seven five और सिक्स, और इस बार मेरा पिवट क्या होगा, नाइन होगा, ठीक है। इस बार मेरा पिवट नाइन होगा, यानी कि मुझे नाइन को कुछ ऐसी पोजीशन पे पहुंचाना है सच that, such that ये जो नाइन है इसके लेफ्ट साइड में से छोटे, इसके राइट साइड में से बड़े एलिमेंट्स हों। और ऐसा करने के लिए मैं क्या करूँगा, partitioning प्रोसीजर की मदद लूँगा। और ये रहा partitioning प्रोसीजर। आप इस पर partitioning प्रोसीजर लगाएंगे तो आप यहाँ पर देखो जो आपका छः है यहाँ पर, ठीक है, आप यहाँ से ढूंढना स्टार्ट करेंगे एक ऐसा एलिमेंट जो कि नौ से छोटा है और वो मिल गया आपको छः, ठीक है। और यहाँ से आप एक ऐसा एलिमेंट ढूंढने की कोशिश करेंगे जो कि आपका बड़ा है किससे, नौ से, ठीक है। नौ से बड़ा एलिमेंट तो मुझे मिला ही नहीं अभी तक, तो इसलिए क्या होगा कि जो आपका जे है वो यहाँ पर है और जो आपका आई है वो कहाँ पर आ जाएगा, आई आपका यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पर आई को लिख दूँ इस तरह से, मैं अगर कुछ ऐसा कहूँ कि यार देखो आई जो है वो यहाँ पर है और जे यहाँ पर है, तो आप जे को डिक्रीमेंट करते जाओगे जब तक less than equal to pivot आपको नहीं मिलेगा। तो आपको लेस देन और इक्वल टू पिवट तो यहीं पर मिल गया, ये लेस देन एंड और इक्वल टू पिवट है, छः जो है वो लेस देन पिवट है। आई को आप आगे बढ़ाते जाओगे जब तक कि आपको क्या ना मिल जाए, एक एलिमेंट ग्रेटर देन पिवट ना मिल जाए, और वो आपको कभी नहीं मिलेगा, और आप यहाँ तक आ जाओगे और वो आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो कंडीशन है इसमें j is less than equal to I आएगा, तो ये चीज़ आप लोगों को नोट करनी है, j is less than नहीं, j is less than equal to I आएगा। तो जैसे ही j is less than equal to I जो है वो यहाँ पर हो गया है, अब देखो j जो है वो इक्वल टू आई हो गया है, इसलिए हम स्वैप कर देंगे पिवट और ए जे को, और पिवट और ए जे को जब हम स्वैप करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा सिक्स, यहाँ पर आ जाएगा फोर, वापस से फोर, वापस से एट, सेवन, फाइव और नाइन, ठीक है। और मैं यहाँ पर आई मिटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। और ये हमको मिल गया partitioning के बाद, ठीक है। तो ये एलिमेंट जो है वो अपनी जगह पर आ गया है। अब हमें सेम काम करना है इसके साथ, इस एरे के साथ, और ये तो हमारे पास ऑलरेडी जगह पर है, ये हमारे पास जगह पे था और ये हमारे पास जगह पे था। ऐसे क्या होगा, डिवाइड एंड कॉन्कर करते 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 जिस तरह से ये टूटा इसमें और इसमें, फिर फाइनली ये टूटा एक एम्प्टी एरे में जिसमें कोई एलिमेंट नहीं था, और इसमें फिर फाइनली ये किस में टूटेगा, ये वाला एरे ये टूटेगा एक इस वाले एरे में और एक एम्प्टी एरे में जिसमें कुछ नहीं है। तो अब मुझे six four four eight seven और फाइव के साथ यही काम करना पड़ेगा एंड सो ऑन। और एक बार मैंने सारे पोर्शंस के साथ ये काम कर दिया तो मेरा पूरा एरे सॉर्ट हो जाएगा। अब आप एक बात यहाँ पर ध्यान रखना कि मैं यहाँ पर सेम एरे पे ऑपरेट कर रहा हूँ, मैं ऑपरेट इस ही एरे पे कर रहा हूँ, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मैं जो है नए एरे बना के उनको सॉर्ट करके ला रहा हूँ। यहाँ पर मैं सेम एरेज पे ऑपरेट कर रहा हूँ और सेम एरे में एलिमेंट्स को इधर उधर कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है, partitioning प्रोसीजर के हिसाब से मैं एलिमेंट्स को इधर उधर कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले पूरे एरे की partitioning करनी है। पूरे एरे की partitioning करने से जो आपका ये वाला एलिमेंट है, पहला एलिमेंट है इस एरे का, इंडेक्स जीरो वाला एलिमेंट है इस एरे का, वो अपनी जगह पर पहुंच जाएगा, ठीक है। उसके बाद एक बार ये अपनी जगह पर पहुंच गया तो ये आप लोगों को दो एरे देगा, ठीक है। एक तो एलिमेंट ये वाला वन जो कि ऑलरेडी सॉर्टेड है, ठीक है, या फिर आप इसको ब्लैंक एरे भी बोल सकते हो, इसको आपको सॉर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, मैं इसको ब्लैंक एरे बोल दूंगा कि यार ये तो अपनी जगह पर आ गया है, इसके लेफ्ट में ब्लैंक एरे है, और राइट साइड में क्या है, राइट साइड में एक्चुअल में ये वाला एरे है three nine four four eight seven five six, ठीक है। अब इस पर अगर मैं partitioning करूँ सच that कि थ्री अपनी जगह पर आ जाए, तो थ्री ने कौन सी जगह ली थी, आपने देखा जिस तरह से थ्री ने यहाँ पर यही जगह ली जहाँ पर ये है, ठीक है। तो इसका मतलब थ्री अपनी जगह पर करेक्ट है। उसके बाद हमने इस एरे के साथ यहाँ पर nine four four eight seven five six वाले एरे के साथ सेम काम किया, नाइन को उसकी जगह पर पहुँचाने की कोशिश करी और नाइन कहाँ पहुँचा, सबसे एंड में, तो नाइन और सिक्स जो है वो इंटरचेंज हो गए और नाइन जो है सबसे लास्ट में आएगा, ये हमें पता चल गया। फिर हमने क्या करना है, six four four एट सेवन फाइव इस एरे को पार्टीशन करना है और छः को उसकी जगह पर लगाना है और छः कहाँ पर आ जाएगा? आप लोग अगर गेस करें तो छः कहाँ पर आएगा? partitioning प्रोसीजर पूरा आप कर सकते हो और उसके बाद बता सकते हो मुझे कि छः कहाँ पर आएगा। छः एक ऐसी जगह पर आएगा सच that छः के राइट साइड में उससे बड़े, छः के लेफ्ट साइड में उससे छोटे एलिमेंट्स आप लोगों को दिखाई पड़ेंगे। और एक बार आप ऐसा कर देते हो तो छः भी अपनी जगह पर आ जाएगा और आपको दो एरे मिलेंगे, ठीक है? तो एक और हम partitioning करते हैं, इस एरे में करते हैं हम partitioning को रन, और इस एरे में एक बार मैं partitioning को रन करने के बाद फिर आप लोगों को कोड दिखाऊंगा इसका कि इसका कोड किस तरह से काम करता है quicksort का। तो मैं एक काम करता हूँ कि इसको कुछ इस तरह से ऐसे करता हूँ, यहाँ रखता हूँ, ठीक है। ऐसा यहाँ पे रखने से क्या होगा कि मैं आसानी से ही कर पाऊँगा, ठीक है। इसको यहीं पे रहने देता हूँ एरो के इस पार्ट को। तो यहाँ पर अगर मैं partitioning करने की कोशिश करूँ तो ये मेरा वो एलिमेंट है जिसके रिस्पेक्ट में partitioning करनी है, ये मेरा वो एलिमेंट है। और मुझे आई को स्टार्ट करना है कहाँ से, आई को मुझे यहाँ से स्टार्ट करना है और जे यहाँ पर है। जे को डिक्रीमेंट करता जाऊँगा कब तक, जे को तब तक डिक्रीमेंट करता जाऊँगा जब तक कि कोई ऐसा एलिमेंट ना मिले जो कि पिवट से छोटा है, पिवट से छोटा या इक्वल, पिवट से छोटा ये खुद है तो यहीं पर रुका रहूँगा जे को। फिर पिवट से ग्रेटर मुझे यहाँ पर मिलेगा, पिवट से ग्रेटर कहाँ पर मिलेगा मुझे, ये एलिमेंट है पिवट से ग्रेटर, इन दोनों को इंटरचेंज करूँगा, ठीक है। ए आई और ए जे को इंटरचेंज करूँगा, यानी कि आठ और पाँच को इंटरचेंज करूँगा इस तरह से, ठीक है। पाँच यहाँ, आठ यहाँ, ठीक है। फिर क्या करूँगा, जे को तब तक डिक्रीमेंट करता रहूँगा जब तक कि क्या ना हो जाए, जब तक कि एलिमेंट छोटा ना मिल जाए, पिवट से नहीं मिला, यहाँ मिल गया, ठीक है। और आई को कब तक इंक्रीमेंट करता जाऊँगा, आई को तब तक करता जाऊँगा जब तक कि एलिमेंट ग्रेटर देन पिवट ना मिल जाए, वो भी मुझे मिल गया। लेकिन जो जे था वो अब यहाँ पर आ गया और आई यहाँ पर आ गया, यानी कि जे छोटा हो गया आई से, इसलिए मैं ए जे और पिवट को स्वैप कर लूँगा, ठीक है। तो ए जे और पिवट को स्वैप कर लूँगा, तो पाँच आ जाएगा यहाँ पर और ये आ जाएगा यहाँ पर। और अब छः एक ऐसी पोजीशन पर आ गया है, मैं गोला इसके अराउंड ही रखता हूँ, छः एक ऐसी पोजीशन पर आ गया है कि उसके राइट साइड पर उससे बड़े एलिमेंट्स और उसके लेफ्ट साइड पर उससे छोटे एलिमेंट्स। अब सेम काम क्या करना है हमको, सेम काम इस सब एरे के साथ और इस सब एरे के साथ करना है। तो इन इस सब एरे के साथ भी यही काम करो, इस सब एरे के साथ भी यही काम करो, और ये जो चेंजेस हो रहे हैं वो ओरिजिनल एरे में हो रहे हैं, ये बात याद रखना आप लोग, इस वाले एरे में हो रहे हैं। और ओरिजिनल एरे में चेंजेस होते होते फाइनली आपका ओरिजिनल एरे वो है सॉर्ट हो जाएगा, ठीक है, आपका ओरिजिनल एरे सॉर्ट हो जाएगा। तो partitioning पोजीशन मैंने आप लोगों को प्रोसीजर दिखा दिया और उसके बाद quicksort प्रोसीजर भी आप लोगों को दिखा दिया। quicksort रिकर्सिवली रन होगा। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, इसको जगह पर लगाना पड़ेगा, फिर आप लोगों को वापस से same procedure quick sort, quick sort लगाना पड़ेगा, ठीक है।
ये quicksort लगेगा इस सब एरे पे, मैंने आप लोगों को यहाँ पर ये बताया है, और इस वाले सब एरे पर फिर से quicksort लगेगा, ठीक है। तो quicksort जो है वो इस तरह से काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों ने partitioning प्रोसीजर देखा, एक एलिमेंट को पिवट मानते हुए कैसे उसको partitioning करनी है। partitioning का क्या मतलब है? partitioning का मतलब ये है कि एक एलिमेंट को कुछ ऐसी जगह पर पहुंचा देना कि उसके राइट साइड पर उससे बड़े, लेफ्ट साइड पर उससे छोटे एलिमेंट होंगे, यानी कि एक ऐसी ऐसी पोजीशन उस एलिमेंट को इंश्योर करना कि वो उसकी असली पोजीशन है। यानी कि एक बार आपने किसी एलिमेंट को पिवट चुन के partitioning कर दी तो उस एलिमेंट को दोबारा मूव करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वापस से अगर मैं अपने एग्जाम्पल में आऊँ तो अगर किसी भी इंसान को आप लोगों ने पिवट बनाकर partitioning प्रोसीजर पूरा कर दिया तो वो इंसान अपनी जगह पर खड़ा हो जाएगा, उसको छेड़ने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब उसके लेफ्ट साइड वालों को और उसके राइट साइड वालों को छेड़ने की ज़रूरत है। छेड़ने का मतलब partitioning प्रोसीजर लगाना, ठीक है। तो partitioning प्रोसीजर आप इन तीन पे लगा लो, इस एक पे लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एक पे तो कोई मतलब ही नहीं है, एक को सॉर्ट करने का, एक एलिमेंट को सॉर्ट करने का कोई मतलब नहीं है, वो तो ऑलरेडी सॉर्टेड होता है। तो मुझे इन तीन को सॉर्ट करना पड़ेगा, इन तीन में partitioning लगानी पड़ेगी। किसको पिवट मानते हुए? इसको पिवट मानते हुए। बाय the way मैं ये जो गोल आई है वापस से लवीना के ऊपर लगा देता हूँ, क्योंकि लवीना पिवट थी पहले, ठीक है। तो लवीना जगह पर आ गई, फिर मैं इन तीन एलिमेंट्स में लगाऊंगा तो कौन जगह पर आएगा? 175 कहाँ पर जाएगा? 175 यहाँ पर जाएगा, पोजीशन नंबर 3 पर। फिर क्या होगा? पोजीशन नंबर 3 पर 175 जाएगा और फिर फाइनली क्या होगा? पूरा एरे सॉर्ट हो जाएगा आपका। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, आपका पूरा एरे सॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो 175 जब यहाँ पर आएगी तो 178 यहाँ आएगा, 180 यहाँ आएगा और एरे आपका पूरा सॉर्ट हो जाएगा। तो इस तरह से quicksort जो है काम करता है। अब आप लोगों को समझ में तो आ गया होगा, but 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 by any chance अगर थोड़ा सा धुंधला है अभी भी तो वीडियो को एक बार और देख लेना। और अगर आप लोगों ने कोड देख लिया, मैं भी जो कोड लिखने वाला हूँ वो आप लोगों ने देख लिया तो तो गारंटीड आएगा समझ में, उसकी तो मैं गारंटी ले रहा हूँ यहाँ पर। सो गाइस, अब हम लोग यहाँ पर जल्दी से इस चीज़ को कोड कर लेते हैं। आप लोगों की सुविधा के लिए मैंने ये जो इमेजेस है वो यहाँ पर और यहाँ पर रख लिए हैं और इसको बार बार देखकर हम लोग रेफरेंस कर रहे होंगे। उसी के साथ साथ हम लोग यहाँ पर कोड लिख रहे होंगे quicksort का। तो यहाँ पर जल्दी से मैं क्या करता हूँ कि एक नई फाइल बनाता हूँ और उसका नाम मैं रखूँगा fifty six underscore quick sort dot C. बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ये हमारा 56 video data structures algorithm playlist में, अगर आप लोगों ने playlist एक्सेस नहीं करी है तो कर लेना। और उसी के साथ साथ शुरू करते हैं बॉयलर प्लेट कोड के साथ। प्रिंट एरे एक फंक्शन है जो कि एरे को प्रिंट करने में सहायक होता है। इसको मैं ज़रा यहाँ पर कॉपी कर रहा हूँ, यानी कि ये कुछ नहीं करेगा, एक एरे लेगा, उसका जो उसकी लेंथ है वो लेगा और पूरे एरे को प्रिंट करके देगा, इससे ज़्यादा ये कुछ नहीं करेगा। उसी के साथ साथ एरे जो कि मैं सॉर्ट करना चाहता हूँ उसको मैं यहाँ से उठा रहा हूँ और मैं बस ये है कि कोशिश ये करना चाहता हूँ कि ज़्यादा मैं टाइपिंग करने में वेस्ट ना करूँ टाइम अपना। तो सिलेक्शन की जगह यहाँ पर क्विक सॉर्ट मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर क्विक सॉर्ट लिखूंगा। तो देखो मैंने जो कोड कॉपी किया वो है एक एरे को प्रिंट करने का, और उसी के साथ साथ एक मैंने यहाँ पर एरे ले लिया सैम्पल, उसकी जो लेंथ है वो पाँच है। यहाँ पर उसको मैं प्रिंट करूँगा, क्विक सॉर्ट को रन करूँगा और उसके बाद वापस से प्रिंट करूँगा जैसे ही एरे को, तो वो सॉर्टेड मुझे दिखना चाहिए। बट मुझे यहाँ पर वॉइड क्विक सॉर्ट जो है वो यहाँ पर लिखना पड़ेगा। क्विक सॉर्ट क्या लेगा एज एन इनपुट? हमने क्विक सॉर्ट की बात करी, क्विक सॉर्ट कौन था? अगर हम अपनी analogy में वापस जाएं तो क्विक सॉर्ट ये टीचर थी, मिस क्विक सॉर्ट, जो कि क्लास टीचर थी, जिनको इन बच्चों को सॉर्ट कराना था इनकी हाइट के हिसाब से, ठीक है। तो क्विक सॉर्ट क्या करेगा, एक लो लेगा, एक हाई लेगा, यानी कि कहाँ से लेके कहाँ तक एरे को सॉर्ट करना है, ठीक है। यहाँ पर आता हूँ वापस से, और यहाँ पर मैं कहूँगा कि जो क्विक सॉर्ट है वो एक एरे लेगा, ठीक है, उसी के साथ साथ एक लो लेगा और एक हाई लेगा, ठीक है, इंट लो इंट हाई, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको लो और हाई ऐसे बना देता हूँ ताकि शॉर्टकट ना रहे, आप लोगों को चीज़ें समझ में आती रहे, ठीक है। और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा पार्टीशन इंडेक्स। अब ये पार्टीशन इंडेक्स क्या है, आप लोग सोच रहे हो कि क्या है ये पार्टीशन इंडेक्स। मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या है ये पार्टीशन इंडेक्स। एक बार क्विक सॉर्ट जब रन करेगा तो मैं यहाँ पर एक तो लो दूंगा, एक हाई दूंगा, एक एरे दूंगा, ठीक है। किसको दूंगा ये मैं, ये मैं क्विक सॉर्ट को दूंगा, ये मैं मिस क्विक सॉर्ट को दूंगा। और मिस क्विक सॉर्ट क्या करेंगी, इस एरे में पार्टीशन को अप्लाई करेंगी, यानी कि पार्टीशन प्रोसीजर लगाएंगी। पार्टीशन प्रोसीजर वो किस तरह से लगाएंगी, वो जिस तरह से पार्टीशन प्रोसीजर लगाएंगी, वो कहेंगी कि पार्टीशन प्रोसीजर को लगाओ और जो भी वो रिटर्न करे उसको पार्टीशन इंडेक्स में स्टोर कर लो, ठीक है। और मैं इसको बताता हूँ कि इसका क्या मतलब है, ठीक है। एक बार मैंने partition index is equal to partition A low और हाई कर दिया, इसका मतलब यह है कि मैं अपने एक पीटी टीचर से कह रहा हूँ कि यार ये बच्चों का एरे है, इनको सॉर्ट करो सच that जो लो रहे मेरा, यानी कि जो पहला एलिमेंट रहे मेरा, वो उसकी पोजीशन मुझे तुम रिटर्न करके दो कि उसकी क्या पोजीशन रही पार्टीशन को रन करने के बाद। हमने यहाँ पर बात की थी, ये पीटी टीचर रिटर्न कर रहे थे एक पोजीशन, पोजीशन नंबर वन जो थी, जो भी पोजीशन आपके एरे में है जो कि इसको सही जगह पर रखती है, पार्टीशन के बाद जो भी पिवट की आपके इंडेक्स है वो रिटर्न करेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ index of pivot after partition, ये है हमारी partition index. Partition index is equal to मैंने पार्टीशन करके दे दिया। अब एक बार मैंने पार्टीशन करके दे दिया तो मुझे क्या करना होगा, सेम चीज़ करनी होगी, क्विक सॉर्ट लगाना पड़ेगा ए में। इस बार मैं लगाऊंगा कहाँ से लेके कहाँ तक, मैं लगाऊंगा, आप बताओ कहाँ तक लगाऊंगा, लो से लेके और पार्टीशन इंडेक्स माइनस वन तक। समझ रहे हो इस बात को आप, क्या किया मैंने। और मैं क्विक सॉर्ट लगाऊंगा हाई हाई तक लगाऊंगा from partition index to high, ठीक है। In fact partition index plus one to high, मैं यहाँ पर हाई लिख दूंगा। और ये मैंने क्या किया ये भी आपको बताता हूँ। एक बार मैंने यहाँ पर पार्टीशन कर दिया, ठीक है। पार्टीशन करने के बाद जैसे कि टू हमारा यहाँ पर लगा था, तो मैं ये वाले एरे को, लेफ्ट सब एरे को, राइट सब एरे को वापस से क्विक सॉर्ट फंक्शन को दे दूंगा, यानी, यानी कि मैं कहूँगा सेम काम करो इन पर भी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, मैंने सबसे पहले क्विक सॉर्ट को रन किया। मैंने कहा कि मुझे पार्टीशन इंडेक्स दे दो। पार्टीशन इंडेक्स हो जाएगी मेरी पार्टीशन करने के बाद जहाँ पर भी पिवट है मेरे इस एरे में, कंसिडरिंग लो एंड हाई। और स्टार्टिंग में मेरा जो लो और हाई है वो क्या रहेगा, zero to N minus one, क्योंकि मैं पूरे एरे को सॉर्ट करना चाहूँगा। Zero to N minus one तक रहेगा, ठीक है। ये क्विक सॉर्ट रन होगा। क्विक सॉर्ट जैसे ही रन होगा मैं कहूँगा partition index is equal to partition करो इस एरे को zero to N minus one तक, ठीक है। तो जीरो को हम बाय डिफॉल्ट पिवट ले रहे हैं, पार्टीशन फंक्शन हमने अभी लिखा नहीं है, हम अभी लिखेंगे। तो लो की वैल्यू जीरो है। अब जीरो जो है यानी कि जो पहला एलिमेंट है हमारे एरे का वो अपनी जगह पर पहुंच जाएगा। मान लो वो इंडेक्स नंबर फोर पर चला गया, लेट अस अज्यूम वो इंडेक्स नंबर फोर पर चला गया, ठीक है। तो पार्टीशन इंडेक्स की वैल्यू हो जाएगी फोर। अब मैं क्या करूंगा, अब अगर मेरा जो फोर है इंडेक्स वाला एलिमेंट, यानी कि ये इंडेक्स पे जो भी एलिमेंट है, ये तो कोइंसिडेंस है कि फोर है, फाइव मान लेते हैं, मान लो फाइव पार्टीशन इंडेक्स ने अगर रिटर्न किया तो इस पर फोर है, ठीक है, एलिमेंट फोर है। तो मैं ये वाला जो आठ सात पाँच छः वाला सब एरे है और एक दो तीन नौ चार वाला जो सब एरे है, इन पे अलग अलग क्विक सॉर्ट रन करूंगा। तो वो क्या करेंगे, वो एक को जगह पर ला देंगे और आठ को जगह जगह पर ला देंगे। पार्टीशन हमारा क्या करता है, पार्टीशन फंक्शन हमारा पहले एलिमेंट को एरे में जगह पर ला देता है, ये काम करता है। तो मैं तोड़ तोड़ के तोड़ तोड़ के तोड़ तोड़ के एरे को ऐसा कर दूंगा कि सारे एलिमेंट्स जगह पर आ जाएंगे, ठीक है। और वो अपनी जगह पर जब आ जाएंगे तो पूरा एरे सॉर्ट हो जाएगा। इस चीज़ को एक बार और देखेंगे, बट आप लोग यहाँ पर समझ गए होंगे कि मैंने यहाँ पर क्या किया है, पार्टीशन किया है किसको, मैंने यहाँ पर पार्टीशन करके जो पार्टीशन इंडेक्स है उसको प्राप्त किया है, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ सॉर्ट लेफ्ट सब एरे, और यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, सॉर्ट कर रहे हैं राइट सब एरे, ठीक है। यानी कि जो काम हमने इस पूरे एरे के साथ किया है वो काम हम पिवट को जगह पर लाकर राइट वाले सब एरे और लेफ्ट वाले सब एरे के साथ रिपीट कर रहे हैं, ठीक है। यानी कि जो काम हमने पिवट के साथ किया, यानी कि हमने वन को जगह पर मान लो ले आए, जहाँ पर भी हमारा जो भी पिवट था उसको जगह पर एक बार हम ले आए, तो हम लेफ्ट सब एरे और राइट सब एरे के साथ सेम काम कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर हम सेम काम करते रहेंगे करते रहेंगे करते रहेंगे तो सारे एलिमेंट सॉर्ट हो जाएंगे, ठीक है। ड्राई रन करके दिखाऊंगा आप लोगों को, बट हमने क्या किया, पार्टीशन किया, पार्टीशन इंडेक्स प्राप्त करी। एक बार पार्टीशन इंडेक्स हमने प्राप्त कर ली, हमने पार्टीशन इंडेक्स माइनस वन तक, यानी कि लो से लेके पार्टीशन इंडेक्स माइनस वन तक और पार्टीशन इंडेक्स प्लस वन से लेके हाई तक क्या किया, एरे को सॉर्ट कर लिया। यानी कि हमने कुछ ऐसा बोला कि लो से लेके पार्टीशन इंडेक्स यानी कि लेफ्ट सब एरे जो है हमारा वो लोड से लेके पार्टीशन इंडेक्स माइनस वन तक है, और जो राइट सब एरे है वो हमारा पार्टीशन इंडेक्स प्लस वन से लेके हाई तक है। पार्टीशन इंडेक्स खुद हमने क्यों नहीं दी? क्योंकि पार्टीशन इंडेक्स तो जगह पर आ ही गई है अपने, ठीक है। पार्टीशन इंडेक्स वो इंडेक्स है जिसमें कि एलिमेंट जगह पर आ गया है, ठीक है, तो वो एलिमेंट तो उसी जगह पर रहने वाला है। पार्टीशन का मतलब ये था, ठीक है। अब पार्टीशन प्रोसीजर लिख लेते हैं, और एक बार हमने पार्टीशन प्रोसीजर लिख लिया तो हमारा एरे सॉर्ट हो जाएगा। But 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 there is a catch, there is a catch. मैं कब तक करता रहूँगा quicksort? अगर मैं quicksort में करता रहा तो ये quicksort quicksort को कॉल करेगा, फिर ये quicksort और quicksort को कॉल करेगा, तो कहीं ना कहीं इस प्रक्रिया को रुकना है ना, और ये प्रक्रिया रुकेगी जब हमारा low is less than high हो जाएगा। Low is less than high हो जाएगा। जैसे ही लो मेरा लेस देन हाई हो जाएगा, मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अगर मेरा low is less than high है तो मैं कहूँगा, मतलब मेरे कहने का मतलब ये कम से कम एक एलिमेंट होना चाहिए। अगर ज़ीरो एलिमेंट्स हैं एरे में, सब एरे में कुछ है ही नहीं, तब रुक जाओ वहाँ पर, ठीक है, ऐसा मैं बोल रहा हूँ। तो मेरा जो ये quicksort प्रोसीजर है वो एक टाइम पर एंड कर जाएगा। लेकिन मैं अभी यहाँ पर इंटरेस्टेड हूँ पार्टीशन को लिखने में, जो मेरा पार्टीशन फंक्शन है उसको लिखने में इंटरेस्टेड हूँ। और वो एक इंटीजर रिटर्न करेगा और वो लेगा क्या क्या, एक तो इंट स्टार ए लेगा या इंट ए मैं ऐसे भी दे सकता हूँ एरे अपना इंट लो और इंट हाई, ठीक है। तो मैं, मेरे पास लो है, मेरे पास हाई है, मेरे पास एरे है, मुझे पार्टीशन करना है, ठीक है। और मैं पिवट यहाँ पर मान रहा हूँ, मैं यहाँ पर int pivot is equal to a low लिख देता हूँ, यानी कि मैं जो पहला एलिमेंट है मेरे एरे का उसको पिवट मान रहा हूँ, समझ रहे हो ना आप लोग, मैं पिवट मान रहा हूँ उसको। तो यहाँ पर अगर मैं एक इस एरे में आ जाऊँ तीन नौ चार चार आठ सात पाँच छः वाले एरे में, तो मैं तीन को पिवट मान रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, तीन को पिवट मानने के बाद मैं आई को यहाँ से स्टार्ट करूँगा नौ से और जे को छः से स्टार्ट करूँगा, ठीक है। और ये काम मैं कैसे करूँगा आप लोग देखते जाना। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा int i is equal to, मैं यहाँ पर लिखूंगा int i is equal to low plus one, ठीक है, int i is equal to low plus one, और int j is equal to मैं लिखूंगा high, int j is equal to high. यही तो हम लोग करते थे। हम लोग क्या करते थे यहाँ पर, इसको स्टार्ट करते थे यहाँ से आई को और जे को स्टार्ट करते थे यहाँ से, ठीक है। तो आई है लो प्लस वन, यानी कि अगर ये मेरा पिवट है तो यहाँ से एक कदम आगे से हम आई को स्टार्ट करते थे और जे को यहाँ से स्टार्ट करते थे, और जे को उल्टी दिशा में घुमाते थे, आई को सीधी दिशा में हम लोग घुमाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग काम करेंगे, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आप देखते जाओ, मैं कुछ ऐसा करूँगा, मैं कहूँगा वाइल, मैं यहाँ पर लिखूंगा while, while a i is less than और इक्वल टू पिवट, ठीक है, कुछ इस तरह से, जब तक a i less than equal to pivot है। अब यहाँ पर आप देखते जाओ, जो ए आई है मेरा, अगर वो छोटा है पिवट से, अगर वो छोटा है पिवट से, तो मैं क्या करूँगा, आई को आगे बढ़ा दूंगा, क्योंकि मुझे पिवट से एक बड़ा एलिमेंट चाहिए, उसके बराबर भी नहीं, मुझे बड़ा ही चाहिए एलिमेंट, ठीक है। और सेम काम मैं क्या करूँगा, सेम काम मैं जे के साथ करूँगा, मैं कहूँगा A J is greater than pivot. अगर A J greater than pivot है तो J minus minus, J minus minus, यानी कि जे को पीछे करो, क्योंकि मुझे क्या चाहिए, मुझे एक ऐसा एलिमेंट चाहिए, एक ऐसा एलिमेंट चाहिए जो कि पिवट से छोटा है, जो कि पिवट से छोटा है या उसके बराबर है, जो कि पिवट से छोटा है या उसके बराबर है। देख लो आप लोग, less than equal to pivot. तो कंडीशन यहाँ पर मुझे ये लगानी पड़ेगी, ठीक है। तो आई को मैं आगे को घुमा रहा हूँ, जे को मैं पीछे को घुमा रहा हूँ, ठीक है। देखते जाना, मैं ये काम कर रहा हूँ, आई को आगे को घुमा रहा हूँ, जे को पीछे को घुमा रहा हूँ, और जैसे ही मेरा I is less than J हो जा रहा है, मैं क्या कर रहा हूँ, जैसे I is less than J हो जा रहा है, मैं यहाँ पर स्वैप कर दूंगा किसको, temp is equal to A I, मैं ए आई और ए जे को स्वैप कर रहा हूँ, A J, A I is equal to A J और A J is equal to temp, A J is equal to temp, ठीक है। सिंपल, बहुत सिंपल है, ठीक है। लेकिन टेम्प क्या है, मुझे यहाँ पर एक इंट टेम्प भी लिखना पड़ेगा इस तरह से। और मुझे ये पूरा काम कब तक करना है, आई को बढ़ाना, जे को बढ़ा, जे को घटाना, ये काम मुझे कब तक करना है, जो मैंने सेलेक्ट कर रखा है वो मुझे कब तक करना है, वो मुझे एक बार तो करना ही करना है, और तब तक करते रहना है जब तक I is less than J. तो उसके लिए कौन सा लूप होता है, उसके लिए होता है do while loop. तो मैं अगर इस चीज़ को do while loop में रैप कर दूं तो मैं क्या करूंगा, मैं कुछ इस तरह से करूंगा। देखो, डू लिखूंगा यहां पर और उसके बाद यहां पर मैं लिखूंगा वाइल, और यहां पर कुछ इस तरह से लिखूंगा मैं do while लिखने से पहले, और do while के अंदर मैं कंडीशन लगाऊंगा। तो मैं थोड़ा सा आप लोगों को इसको जूम करके दिखाता हूँ। I is less than J और एक सेमी कॉलन भी लगता है do while loop में। राइट क्लिक करके इसको फॉर्मेट कर लेता हूँ, फॉर्मेट डॉक्यूमेंट, आप लोगों को थोड़ा अच्छे से दिखेगा। तो do while loop के अंदर मैंने इस चीज़ को रैप कर दिया, इस पूरी चीज़ को, ठीक है। तो ये चीज़ होती रहेगी कब तक, ये चीज़ तब तक होती रहेगी जब तक I less than J true है, जब तक I less than J true है। और जैसे ही आई और जे मूव करना बंद हो जाएं, यानी कि आई और जे को अपनी जगह मिल जाए, तो मैं क्या करता हूँ, एंड में आप लोगों को पता होगा मैं स्वैप करता हूँ ए लो को ए जे से। मैंने यहाँ पर आप लोगों को बताया था ए लो को ए जे से, ठीक है। और ए लो क्या है मेरा, पिवट, ए लो ही तो पिवट है मेरा, लो को तो चेंज किया नहीं मैंने पूरे प्रोसीजर में, तो मेरा पिवट क्या है, ए लो है। या, या पिवट डायरेक्टली ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। बट मैं पिवट को नहीं करूँगा स्वैप, क्योंकि पिवट तो एक वेरिएबल है, इसको चेंज करके मुझे क्या मिलेगा, मैं एक्चुअल एरे में चेंज देखना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरा जो चेंज हो रहा है वो एरे में रिफ्लेक्ट हो। तो मैं लिखूंगा ए लो और ए, ए लो को जो कि पिवट है और ए जे को इंटरचेंज कर दो। तो आप देखते जाओ यहाँ पर मैं ये काम किस तरह से करूँगा।
मैं कहूँगा जो ए लो है और ए जे जो है उसको एक्सचेंज कर दो, ठीक है। तो ए लो और ए जे ये दोनों क्या हो गए, इंटरचेंज हो गए, ठीक है। या स्वैप यूज करता हूँ, swap is a good word, swap A low and A J, A J. I think that's about quick sort. ये काम करना चाहिए, बट देखते हैं ये काम कर भी रहा है या नहीं कर रहा है। I hope मैंने सब कुछ ठीक ठीक लिखा है, but, uh, let's see, let's see. तो यहाँ पर मैंने प्रिंट एरे कॉल किया है, फिर उसके बाद मैंने quicksort लगाया है, उसके बाद मैंने वापस से प्रिंट एरे लिखा है। तो यहाँ पर आ रही है गड़बड़, मुझे एक दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। और ये दिक्कत क्यों आ रही है मुझे नहीं पता। इसने मेरे, अ, इस वाले प्रिंट एरे को कॉल ही नहीं किया। I think मैंने कुछ गड़बड़ करी है यार। ओके, तो मैंने यहाँ पर रिटर्न नहीं किया, मुझे फाइनली रिटर्न करनी पड़ेगी वो इंडेक्स जहाँ पर मैंने फाइनली एलिमेंट को सेटल किया, यानी कि जो मेरा पिवट था वो कहाँ पर आएगा, जे पे बैठेगा जाकर। तो I hope this should work यार, हो जा काम कर जा। हाँ ये कर गया काम। देखो तीन पाँच दो तेरह बारह को सॉर्ट करके इसने दो तीन पाँच बारह तेरह कर दिया, जो कि सॉर्टेड है। तो quicksort हमारा काम कर रहा है। देखते हैं एरे को चेंज करके इसमें कुछ और एलिमेंट्स ऐड करता हूँ, एक छोटा एलिमेंट ऐड करता हूँ, तीन ऐड करता हूँ, एक रिपीटेड एलिमेंट ऐड करता हूँ और उसी के साथ साथ एक बहुत बड़ा एलिमेंट ऐड करता हूँ और देखते हैं काम कर रहा है कि नहीं। ओके, तो एन इज इक्वल टू मुझे चेंज करना पड़ेगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, एन इज इक्वल टू नौ करना पड़ेगा क्योंकि साइज इसका बढ़ के नौ हो गया अभी। क्या ये सॉर्ट हुआ? दो दो तीन तीन पाँच बारह तेरह तेरह पैंतालीस, बहुत बढ़िया, ये सॉर्ट हो चुका है यार, ये सॉर्ट हो चुका है, ठीक है। तो अब इसको ना थोड़ा और क्लोजली आप लोगों को समझाऊंगा, ऐसे बताऊंगा आप लोगों को कि हर पार्टीशन के बाद क्या हुआ, हर पार्टीशन के बाद क्या हुआ, ऐसे करके मैं आप लोगों को इस चीज़ को समझाऊंगा और आप देखते जाओ मैं कैसे इस चीज़ को समझाऊंगा आपको। तो quicksort को समझने के लिए जल्दी से यहाँ पर मैं इसको कॉपी करता हूँ और कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर एक कमेंट डालूंगा और मैं यहाँ पर आप लोगों को डेमोन्स्ट्रेट करने की कोशिश करूँगा कि जब आप partitioning करेंगे और आप लोग कुछ ऐसा करेंगे कि थ्री को यहाँ पर लेकर आएंगे एज अ पिवट और उसके बाद आप आई को यहाँ से चलाना स्टार्ट करोगे, जे को यहाँ से चलाना स्टार्ट करोगे, तो आपका जे उल्टी दिशा में चलता जाएगा तब तक जब तक कि उसको एक छोटा एलिमेंट ना मिल जाए। ये दो एक छोटा एलिमेंट है और यहाँ से चलता रहेगा जब तक कि उसको एक बड़ा एलिमेंट ना मिल जाए। पाँच एक बड़ा एलिमेंट है तो पाँच और दो इंटरचेंज हो जाएंगे, दो यहाँ पाँच यहाँ, ठीक है। और आई अभी कहाँ पर है, आई हमारा पाँच पे है, सॉरी जे हमारा पाँच पे है, आई हमारा दो पर है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आई भी लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर जे लिख देता हूँ, इसका मतलब जे अभी मेरा यहाँ पर है। अब मैं क्या करूँगा, वापस से वही काम करूँगा, मैं आई को आगे बढ़ाता जाऊँगा जब तक कि मुझे एक बड़ा एलिमेंट ना मिल जाए तीन से, ठीक है। मुझे क्या ना मिल जाए, एक बड़ा एलिमेंट ना मिल जाए तीन से। और मैं क्या करूँगा कि जे को चलाता रहूँगा। कब तक जे को मैं चलाऊँगा, जब तक कि मुझे छोटा एलिमेंट तीन से या बराबर एलिमेंट तीन के ना मिल जाए। तो जे को मैं चलाऊंगा, मुझे मिल गया यहाँ पर, जे मेरा यहाँ पर आ गया और आई मेरा कहाँ पर आएगा, आई मेरा यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। फिर से मैं इन दोनों को इंटरचेंज करूँगा, इसको तेरह बना दूंगा और इसको मैं तीन बना दूंगा, ठीक है। वापस से मैं आई को चलाऊंगा और मुझे चाहिए होगा एक बड़ा एलिमेंट, वो मुझे मिल गया यहीं पर, और मैं जे को चलाऊंगा और मुझे चाहिए होगा एक छोटा एलिमेंट। क्या चाहिए होगा मुझे? मुझे चाहिए होगा एक छोटा एलिमेंट या बराबर एलिमेंट, और वो मुझे यहाँ पर मिल जाएगा। एक बार ये हो गया तो मैं क्या करूँगा, जे को रिप्लेस कर दूंगा पिवट से, और जे भी तीन है पिवट भी तीन है, तो कोई ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं, तो इसलिए मेरा तीन जो है वो यहीं पर रह जाएगा। अब ये जो मेरा कंप्लीट हुआ है, इसको मैं फर्स्ट कॉल बोल देता हूँ, फर्स्ट कॉल टू पार्टीशन। और फर्स्ट कॉल टू पार्टीशन मुझे क्या रिटर्न करेगा? फर्स्ट कॉल टू पार्टीशन मुझे रिटर्न करेगा जीरो वन टू थ्री, ये मुझे रिटर्न करेगा थ्री। और ये थ्री क्यों रिटर्न करेगा मुझे? ये थ्री इसलिए रिटर्न करेगा क्योंकि थ्री वाली इंडेक्स है जीरो वन टू थ्री, जहां से राइट में इससे बड़े एलिमेंट्स हैं और लेफ्ट में इससे छोटे या इक्वल टू एलिमेंट है, इससे छोटे या बराबर एलिमेंट्स हैं, ठीक है। अब आप सोच रहे हो तीन यहाँ पर क्यों है, तीन छोटा या बराबर है, लेस देन इक्वल टू है, ठीक है, इसलिए है लेफ्ट साइड पे। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग सेम प्रोसीजर रिपीट करेंगे इस सब एरे के लिए, थ्री टू टू के लिए और इसके लिए, ठीक है। जब हम ये काम थ्री टू टू के लिए कर रहे होंगे तब क्या होगा, हम थ्री को एज अ पिवट चुनेंगे और थ्री अपनी जगह ले लेगा इस सब एरे में, और उसके बाद जब हम इसके लिए कर रहे होंगे तो बारह अपनी जगह ले लेगा इस सब एरे में, और ऐसे ही जैसे जैसे हम लोग करते जाएंगे, आगे बढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे सारे एलिमेंट्स अपनी जगह ले लेंगे। और हम जो ऑपरेशंस कर रहे हैं, यानी कि जो चेंजेस कर रहे हैं, वो एक ही एरे में कर रहे हैं जिसका नाम है ए। ऐसा नहीं है कि हम अलग अलग एरे बना रहे हैं तो कोई एक्स्ट्रा मेमोरी हम यूज़ नहीं कर रहे हैं, सेम एरे में चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों के ध्यान में मैं लाना चाहता था। और अगर आप लोगों को इसका ड्राई रन देखना है कि कैसे हर स्टेप काम करता है, तो आप लोग चले जाओ यहाँ पर पीछे थोड़ा सा वीडियो में, यहाँ पर मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर रखा है। और क्विक सॉर्ट आपको तब तक समझ में नहीं आएगा जब तक आप कॉपी पेन लेके एक ड्राई रन उसका खुद से नहीं कर लेते कि कैसे पिवट चुनने के बाद आपको आई और जे को मूव कराना है, आई को राइट साइड में, जे को लेफ्ट साइड में, सच that finally आपकी partitioning हो जाए और आप जे को रिटर्न कर दो, ठीक है। तो partitioning इज़ इम्पॉर्टेंट, और बाकी तो फिर रिकर्सिव कॉल्स हैं, ठीक है, बाकी क्या है, रिकर्सिव कॉल्स हैं, और वो तो फिर कर ही लेंगी काम अपना, ठीक है। अगर आप लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये रिकर्सिव कॉल कहाँ से आई, तो ये रिकर्सिव कॉल बेसिकली यहीं से आई। एक बार आपने पार्टीशन इंडेक्स ले ली, उसके बाद आपने लेफ्ट साइड को मतलब क्विक सॉर्ट रन किया, राइट साइड में आप लोगों ने क्विक सॉर्ट रन किया, और बाकी ये फिर फाइनली इतने टुकड़े कर देगा एरे के कि एरे सिर्फ एक एलिमेंट रह जाएगा और सारे के सारे एलिमेंट सॉर्ट हो जाएंगे। इस चीज़ को आप तब तक ढंग से फील नहीं कर सकते जब तक आप पेपर पे अपनी ज़िंदगी में कम से कम एक बार इसको रन ना कर लें। आपको ड्राई रन करना ही पड़ेगा। आप एक थोड़ा बड़ा एरे लें, ये भी मैं सजेस्ट करता हूँ। बाकी एल्गोरिदम्स के लिए तो मैं सजेस्ट करता हूँ छोटा छोटे आप लोग एरेज लेके काम कर लें, लेकिन इसके लिए थोड़ा सा रिलेटिवली बड़ा एरे लें, नौ का साइज़ का या फिर दस साइज़ का या पंद्रह साइज़ का भी ले सकते हो यार। लेके आप क्या करो, ये देखो कि हर partitioning के बाद क्या एरे रिटर्न हो रहा है और आप पेपर पे उसको फील करो कि ये क्यों रिटर्न हो रहा है। और ये आप लोगों को अगर जानना है तो आप प्रिंट एरे यहाँ पर रन कर सकते हो। तो मैं ए कॉमा नाइन यहाँ पर दे दूंगा तो हर पार्टीशन के बाद मुझे कौन सा एरे मिल रहा है वो भी मुझे पता चलता रहेगा। तो पहले मेरा एरे ऐसा दिखता था, फिर उसके बाद एक बार partitioning हुई तो ये ऐसा दिख रहा था, फिर ऐसा दिख रहा था, फिर ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा, और फाइनली मेरा एरे सॉर्ट हो गया। आप देख सकते हो दो दो तीन तीन पाँच बारह तेरह तेरह पैंतालीस। तो this is how quick sort works. I hope आपको समझ में आ गया। पेन पेपर पे एक बार सब लोग एक बार रन करके ज़रूर देखें इसको, सब एरेज पे quicksort वापस से लगा के, partitioning वापस से लगा के आप लोग इसको करके देखें। क्विक टिप देता हूँ आप लोगों को, जब आप quicksort रन कर रहे हो ना तो आप क्या करना, एक तो अपना मेन एरे मेंटेन करके रखना, ठीक है, और बाकी सब एरेज में आप तोड़ते जाना, ठीक है। जो आपका ये एरे है मेन एरे आप लोग एक अलग अलग रख लेना कहीं और जगह पर, और दो सब एरेज में आप लोग इसको तोड़ लेना। एक बार आपने जो पिवट चूज़ करके partitioning कर दी, उसके बाद आपके दो सब एरेज आएंगे। जैसे मेरे केस में एक एम्प्टी एरे आया और उसके बाद ये वाला सब एरे आया। मैंने इस सब एरे को यहाँ पर लिखा, इसमें जो मैं चेंजेस कर रहा हूँ मैं यहाँ पर चेंजेस करूँगा। जैसे कि मैं यहाँ पर जो इंटरचेंज कर रहा हूँ ए आई और ए जे को, और स्वैप कर रहा हूँ पिवट और ए जे को, तो मैं जब कह रहा हूँ पिवट और ए जे को करो स्वैप, तो मैं इस एलिमेंट को एक्चुअली स्वैप कर रहा हूँ, ठीक है। इसीलिए मैंने यहाँ पर पिवट यूज़ नहीं किया, मैंने यहाँ पर यूज़ किया क्या, ए लो, ए लो मेरा पिवट है, ठीक है। तो मैं ए लो यानी कि एरे में मैं चेंज करना चाहता था, इसलिए मैंने ए लो और ए जे को इंटरचेंज किया। तो आप लोग इसको करते जाएं, सब एरेज बनाते जाएं, एरो मार मार के मार मार के कि भाई ये इन दो सब एरे में टूटा, ये इन दो सब एरे में टूटा, ये इन दो सब एरे में टूटा, और सब पे quicksort एक एक करके वापस से लगाते जाएं। ड्राई रन आप लोग करोगे तो आपको डेफिनेटली बहुत मदद मिलेगी। तो I hope quicksort सबको क्लियर हो गया और ये Source Code वगैरह सब आप लोगों को मिल जाएगा। उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने data structure algorithm playlist access नहीं करी है तो आप इसको ज़रूर एक्सेस कर लें। और उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने पिछले दो वीडियोस नहीं देखे हैं जो कि मैंने आप लोगों को बताया है बबल सॉर्ट और इंसर्शन सॉर्ट और सिलेक्शन सॉर्ट भी मैंने बताया है, ए थ्री एल्गोरिथम्स अगर आपने नहीं देखे हैं और सॉर्टिंग एल्गोरिथम्स के जो पहले दो वीडियो हैं फोर्टी एट तो फोर्टी नाइन्थ वीडियो वो नहीं देखा है तो ज़रूर देखें, क्योंकि अगर आप लोग उनको देखेंगे तो एक बहुत अच्छी आप लोगों को जिसे कहते हैं अंडरस्टैंडिंग मिलेगी सॉर्टिंग एल्गोरिथम्स को लेके और एल्गोरिथम्स इन जनरल को लेके। I hope कि ये वीडियोस आप लोगों के लिए हेल्पफुल है। अगर आप लोग को ये अच्छे लग रहे हैं वीडियोस या तो लाइक ज़रूर करना। उसी के साथ साथ अगर आप लोग उसको इंस्टा पे शेयर करते हो तो I will be really happy. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.